Maa Shakumbhari विश्वविद्यालय सहारनपुर की बात करने वाले हैं। वीडियो सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो, वीडियो को स्किप ना करें। आपको बता दूं कि Maa Shakumbhari में जो विषम सेमेस्टर के प्रथम और तृतीय सेमेस्टर के जो फॉर्म है वो ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। तो आपको बताने वाला हूं कि आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, पूरा कंप्लीट मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं कि शुरू से लेकर आखिर तक आपको कैसे अपने फॉर्म का प्रिंट आउट लेना है और अपनी फ़ी को ऑनलाइन सबमिट करना है। ये Maa Shakumbhari University की ऑफिशियल वेबसाइट है www.msu.web.in। आपको इस पर चले जाना है। उसके बाद आप ऊपर साइड में देख रहे हो थ्री डॉट लाइन, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से एक EXAM Form का ऑप्शन दिख जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। नीचे आप देख सकते हो exam form regular first and third semester, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस प्रकार से आपकी एक नई टैब ओपन होती है। उसके बाद आपको रोल नंबर यहाँ पर एंटर करना है। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद आपको एप्लीकेंट नेम आपको एंटर करना है। जो भी आपके डॉक्यूमेंट में है, जो भी आपने फॉर्म भरते समय या रजिस्ट्रेशन करते समय अपना नाम एंटर किया था, वो आपने यहाँ पर करेक्ट अपने नाम को एंटर करना है। उसके बाद में आपने नीचे सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करते हो तो नीचे आपको कंप्यूटर आईडी, आपकी जो रजिस्ट्रेशन नंबर है या फिर आपका रोल नंबर है वो दिखाई देगा। उसके बाद नीचे आपका नाम, father name, date of birth और आपका सेमेस्टर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आपको click here to submit form पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप click here to submit form पर क्लिक करते हो तो आप सेकंड स्टेप पर चले जाते हो। रजिस्ट्रेशन डिटेल में आपका यहाँ पर कोर्स और आपका नीचे कॉलेज और नीचे सभी सब्जेक्ट आपके शो होंगे। उसके बाद आपको नीचे अपडेट नौ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अपडेट नौ पर क्लिक करते हो तो उस प्रकार से आप थर्ड स्टेप पर चले जाते हो, जहां पर आपकी फ़ी पेमेंट आपको दिखाई देगी कि आपकी फ़ी कितनी है और आपको नीचे click here to make online payment पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप अपनी पेमेंट को ATM card, net banking, UPI आदि कहीं से भी ऑनलाइन कर सकते हैं। तो अपनी पेमेंट करने के बाद आपको आप अपने रेगुलर स्टूडेंट पोर्टल पर ही आ जाते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखाई दिया है, ऊपर डाउनलोड वाला ऑप्शन है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। एक एनरोलमेंट फॉर्म का, आपको एनरोलमेंट फॉर्म पर क्लिक करके अपने पूरे कंप्लीट एनरोलमेंट फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। इस प्रकार से आपका एनरोल फॉर्म यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। नीचे आपका दूसरा स्टेप जो है वो आपका डिक्लेरेशन है। डिक्लेरेशन फॉर्म को भी आपको क्लिक कर लेना है। इस प्रकार से डिक्लेरेशन फॉर्म को भी प्रिंट, प्रिंट आउट कर लेना है या अपना सेव कर लेना है। उसके बाद नीचे आपका जो है स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन का आपका एक जो है फॉर्म है वो भी आपको डाउनलोड कर लेना है। तीनों फॉर्म निकाल करके अपने जहां पर आपको सिग्नेचर करने हैं वहां पर सिग्नेचर करके अपने संबंधित कॉलेज में जमा कराना होगा। उसके साथ ही आप ऊपर देख सकते हैं कि स्टूडेंट्स का आपको ऑप्शन दिख रहा है।
यहाँ पर आप स्टूडेंट्स के ऑप्शन पर जाकर के यहाँ पर अपने पासवर्ड को भी चेंज कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप अपने पासवर्ड को चेंज करते हैं तो सिर्फ आपको अपनी लॉगिन आईडी डाल करके नीचे अपने पासवर्ड को डाल करके आप अपने फॉर्म को या अपने लॉगिन डिटेल को डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपका जैसा ही रिजल्ट आता है तो आपकी एक स्टूडेंट आईडी बन जाती है, उसमें जो भी आप फॉर्म को नेक्स्ट ईयर अप्लाई करोगे या फिर आप वर्तमान में जो रिजल्ट आपने दिया है, जो आपने एग्ज़ाम दिया है, उसके रिजल्ट भी आपकी स्टूडेंट आईडी पर ही शो होगा। यानी कि एक आपकी सिक्योरिटी और सिक्योर जो आईडी बन जाती है उससे आप स्टूडेंट लॉगिन पर करके अपनी डिटेल को देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपने फॉर्म को सर्च नहीं करना पड़ेगा। जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको, एग्जाम फॉर्म के नीचे भी स्टूडेंट लॉगिन है, इस पर भी जाकर के आप अपने यहाँ पर रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल करके और अपने पासवर्ड जो आपने वहाँ से चेंज किया था उसको बना करके यहाँ से भी डायरेक्ट अपने इसको लॉगिन कर सकते हैं। इससे जो दूसरा कोई भी छात्र होगा या कोई भी होगा वो आपके लॉगिन आईडी को सर्च नहीं कर पाएगा। यहाँ से आपकी लॉगिन आईडी सिक्योर हो जाती है और यहाँ से आप अपने सभी रिजल्ट्स और अपनी प्रीवियस और नेक्स्ट जितनी भी क्लासेस होगी उनके एग्जाम फॉर्म और सभी डिटेल यहाँ पर सेव होती रहेगी और यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा है। यहाँ से आप अपने फॉर्म को ओपन करके जो मैंने बताया स्टूडेंट सेक्शन में जा करके वहाँ से अपने पासवर्ड को चेंज कर ले और यहाँ से अपने लॉगिन आईडी को क्रिएट कर ले। फ्यूचर में आपके काम आने वाली है। अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड को ध्यान रखें, या आपके फ्यूचर में आपके आगे यही काम आएगी। यहाँ से ये आपके फॉर्म वगैरह सभी ओपन हो गए। फॉर्म भरते समय कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है या कोई भी परेशानी आ रही है तो हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ में हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर भी आप कमेंट कर सकते हैं। साथ में इंस्टा को भी फॉलो कर ले, वहाँ पर भी डायरेक्ट जो छात्र छात्रा इंस्टा चलाते हैं वो भी हमें कमेंट कर सकते हैं। तो आपको उत्तर NewsBABA हमेशा समय हमेशा देता है, आगे भी देता रहेगा। तो मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।